नमस्कार, आप सभी का स्वागत है ONLY NEWS NATION में। किसान आंदोलन की अगर बात करें तो जिस तरह राकेश टिकैत किसान आंदोलन की आड़ में जो कुछ कर रहे हैं, ये साफ है कि ये देश को तोड़ने और हिंसा जैसी गतिविधियों को बढ़ावा दे रहे हैं, वो भी बिना सोचे कि इस आंदोलन से आम जनता को कितनी दिक्कतें हो रही हैं। किसान आंदोलन से लोगों को में अरबों रुपए खर्च हुए, बर्बाद हुए, ये कह सकते हैं। स्थानीय जनता बिल्कुल बेहाल है। स्थानीय लोगों ने अब टिकैत को घेर कर मारा। जी हाँ, जिस तरह देश के लोग टैक्स देते हैं देश के विकास के लिए, सुविधाओं के लिए, सुविधा मिली भी, लेकिन टिकैत जैसे लोगों की वजह से आंदोलन की आड़ में स्थानीय लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, जिससे लोगों ने टिकैत को अब जमकर खरी खोटी सुनाई है और जमकर धोया भी है। सिंघु बॉर्डर पर जो कुछ भी हो रहा है, आम जनता को कितना भोगना पड़ रहा है, ये सब बिना सोचे समझे टिकैत सिर्फ आंदोलन के नाम पर अपनी राजनीति चमकाने में लगे हैं। लेकिन जिस तरह से बॉर्डर के आंदोलन के नाम पर इस्तेमाल हो रहा है, इससे आने जाने वालों को कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, ये आज हम आपको बताएंगे। बस आपसे अनुरोध है कि वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट जरूर करते रहिएगा। जी हाँ, किसान आंदोलन की आड़ में किसान नेता टिकैत रास्तों को जाम करते हैं बिना ये सोचे समझे कि इससे आम जनता को कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कई रोजमर्रा की जिंदगी वाले, रोजमर्रा पेशा के लोग जिनको इस आंदोलन के चलते काफी दिक्कतों, दिक्कतें आई आने जाने के लिए, जहां पर 15 मिनट लगता, 15 मिनट की दूरी तय करना पड़ता था, अब आंदोलन के चलते उन्हें 3 घंटे लग जाते। सोचिए कि इस आंदोलन के चलते जिनको इमरजेंसी होती होगी वो इतना लंबा सफर करके जा, कहाँ जा, कैसे जाए। जहां सिर्फ 15 मिनट लगने हो वहां पर 15 मिनट का रास्ता हो, वहां पर 3 घंटे का सफर करना हो। किसान आंदोलन से लोगों को कितनी परेशानी, यानी फार्मर प्रोटेस्ट के नाम पर, यानी किसान आंदोलन का अधिक, अधिकार लोगों के सड़क पर चलने का के अधिकार के आड़े आ जा रहा, आ चुका है। दिल्ली के सिंघु बॉर्डर पर 26 नवंबर 2020 में ही किसान आंदोलन चल रहा है। देश का सबसे लंबा नेशनल हाईवे नंबर 44 इसकी वजह से बंधक बना हुआ है। देश के किसी नेशनल हाईवे पर गाड़ी से 12 किलोमीटर का रास्ता तय करना हो तो आपको कितना वक्त लगेगा? आमतौर पर 12 से 15 मिनट, अगर ट्रैफिक जाम हो तो आपको आधे घंटे से लेकर 1 घंटा समय लग सकता है। लेकिन अगर ट्रैफिक जाम ना हो, सड़क पर गाड़ी भी ना हो और फिर भी 10 से 12 किलोमीटर की यात्रा करने में कई घंटों का समय लग जाए तो आप इसे क्या कहेंगे? देश की राजधानी के बॉर्डर्स का हाल जान लीजिए। देश की राजधानी के कई बॉर्डर्स पर आजकल यही हा, हालात है। किसान आंदोलन का आखिरकार लोगों के सड़क पर चलने के अधिकार के आड़े आ चुका है। दिल्ली के सिंघू बॉर्डर पर 26 नवंबर 2020 से किसान आंदोलन चल रहा है। देश का सबसे लंबा नेशनल हाईवे नंबर 44 इसकी वजह से बंधक बना हुआ है। श्रीनगर के से कन्याकुमारी यानी देश के उत्तर उत्तर को दक्षिण से जोड़ने वाला ये हाईवे देश की राजधानी में आते ही बेकार हो जाता है। वैसे तो ये हाईवे 3745 किलोमीटर लंबा है, लेकिन दिल्ली में बस इस हाईवे का 12 किलोमीटर का हिस्सा अब किसी काम का नहीं रह गया, सिवाय किसान आंदोलन। सिंघू बॉर्डर पर किसान आंदोलन, आंदोलन के नाम पर सड़क बंद है। इसकी वजह से आसपास के गांव गांव वाले गलियों में ट्रैफिक खूब ट्रैफिक के जाम लग रहे हैं। गांव में रहने वाले कई लोग किस, किसान हैं। इन गांव में सुबह शाम के ट्रैफिक जाम ने इन किसानों को जीना दुर्भर कर दिया है। बॉर्डर पर बैठे किसानों ने के, ने, के आंदोलन आंदोलनकारी रूप से परेशान है। सिंघू सिंघू गांव में बने मजबूरी वाले इस हाईवे के नाम पर आप हमारी ये ग्राउंड रिपोर्ट जरा पढ़ लीजिए। छोटी सी सड़क बनी हाईवे का विकल्प। नेशनल हाईवे 44 का इसको आप जी जी करनाल रोड के नाम से भी आप इसको जानते होंगे। वहां पहुंचने के लिए आजकल एक छोटी सी सड़क से होकर जाना पड़ रहा है। दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पर बने सिंघू गांव की एक छोटी सी सड़क है और ये हाईवे का विकल्प है। फिलहाल दिल्ली से जीटी करनाल रोड यानी नेशनल हाईवे 44 पर पहुंचने के लिए यही रास्ता है। किसान आंदोलन के नाम पर बंधक है ये छह लेन की सड़क। पिछले 44 दिनों से सिंघू बॉर्डर बंद है। किसान आंदोलन के नाम पर छह लेन की ये सड़क बंधक है। उसका नतीजा आपके सामने है कि ट्रैफिक जाम में फंसकर 15 मिनट के सफर को तीन घंटे लगाकर इस सड़क से वो लोग गुजरते हैं जिनके पास इस तकलीफ को झेलने के सिवा और कोई दूसरा विकल्प नहीं है। कच्ची सड़कों पर वाहनों का भी बुरा हाल हो रहा है और लोग और, और लोगों का भी। सिंघू बॉर्डर की सड़कें अचानक हजारों गाड़ियों का बोझ ढो रही है। यहाँ यहाँ भी कई किसान रहते हैं जो सिंघू बॉर्डर के किसान आंदोलन की वजह से अपनी फसलें खराब होते हुए देखने की पर मजबूर हो गए हैं। रोजाना हजारों वाहनों से उड़ने वाली धूलों की वजह से खेती बर्बाद हो रही है। शोर और धूल की से जीवन और फसलों दोनों का हाल खराब हो चुका है। इस गांव में के किसानों को इस बात का ज्यादा दुख है कि उनके दर्द की वजह किसान ही बन रहे हैं। यहाँ के किसानों ने बताया कि सारी फसल खराब हो गई है। इस बात का दुख है कि इस बार कुछ नहीं मिलेगा। आंदोलन करने वाले किसान को यहाँ आकर देखना चाहिए। सुना आपने, अगर आम नागरिकों की सड़क पर, पर चलने का अधिकार धूल खा रही है। जी हाँ, यहाँ से गुजरने वाले लोग भी कम परेशान नहीं है। कोई कच्चे रास्तों पर लड़खड़ा रहा है तो कोई किसी को गलियों की सड़कों पर कतार में अपनी बारी का इंतजार करना पड़ रहा है। दिल्ली बॉर्डर से 14 किलोमीटर तक इस तरह की यात्रा को झेलते हुए हरियाणा के राय में लोगों को एक नेशनल हाईवे के दर्शन होते हैं। दिल्ली के तीन बॉर्डर पर कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन के नाम पर आंदोलन के अधिकार का प्रयोग जारी है, लेकिन आम नागरिकों के सड़क पर चलने का अधिकार धूल खा रहा है। आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में आगे बने रहने के लिए वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट जरूर करिए।
मैं Manas Mishra, the news ocean का मैनेजिंग डायरेक्टर, आपके लिए एक ऐसी पत्रिका पहली बार आई है जो सिर्फ सच दिखाएगी।
कृषि कानूनों पर मचा है घमासान, हो रही हैं मनगढ़ंत बातें। मैं अंकित मिश्रा, पढ़िए मेरा आर्टिकल इस मैगजीन में फैक्ट के साथ।
यूपीएससी के एस्पायरेंट समझे हर मुद्दों को गहराई में जाकर के। इस नए लेख में आपको मिलेगा नए संसद भवन के निर्माण से संबंधित सारी जानकारी।
मैं विशाल यादव, आप तक आप लोगों ने हमें टीवी पे देखा, लेकिन अब हमारे लेख आपको दिखेंगे इस मैगजीन में।
मैं Ranjeet Prasad, reporter the news ocean, हम आपको दिखाएंगे किसान आंदोलन के बीच में जिहादी कांड।
सब्सक्राइब करें द न्यूज ओशियन, खबरों का समंदर।